तो आज हम ये एलईडी 9 वाट के led bulb को repear करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें क्या दिक्कत है। जो led bulb है इसकी जो एमसीपीसीबी है दोस्तों बहुत ही जल्दी खराब हो जाती है। इसकी एमसीपीसीबी पहले भी चेंज करी थी, लेकिन ये डेढ़ दो महीने चलने के बाद फिर से ये खराब हो गया है, ठीक है। अगर आपके पास भी इस प्रकार के फॉल्ट आती है, यानी कि एमसीपीसीबी आपकी बार बार बहुत जल्दी ख़राब हो जा रही है। जल्दी का मतलब ये है कि एक डेढ़ महीना चल जाती है, ऐसी बात नहीं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं चल पा रही है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इसको किस प्रकार से repear करें ताकि ये तीन चार महीने आराम से चल जाए, ठीक है। मैं इसमें आपको एक सिंपल सा protection बताऊंगा कि किस प्रकार से क्या हमें इसमें लगाना है। एक कंपोनेंट की हमें ज़रूरत पड़ेगी दोस्तों, वो कंपोनेंट क्या है वो आपको आगे वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले देखिए मैं इसका जो डिफ्यूज़र है वो एक बार निकाल के आपको दिखाता हूँ। देखिए ये जो एमसीपीसीबी है दोस्तों, ये आप देख पा रहे होंगे एकदम नई एमसीपीसीबी है, ठीक है। ये डेढ़ महीने पहले इसमें मैंने लगाई थी ये, तो आज ये दोबारा repear होने के लिए आ गया है। अब देखिए आप लोगों के साथ भी इस प्रकार की दिक्कत आती होगी, आप लोग एमसीपीसीबी चेंज करते होंगे और वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती होगी, ठीक है। चलिए एक बार मैं आपको इसको अपनी सीरीज में लगा के दिखाता हूँ कि इसमें क्या दिक्कत है। देखिए इसमें इस प्रकार की दिक्कत हमें देखने को मिल रही है, यानी कि बहुत ही लो लाइट की इसमें प्रॉब्लम है। सबसे पहले मैं आपको इसकी एक बार वोल्टेज चेक करा के दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए हमें मल्टीमीटर चाहिए होगा। मल्टीमीटर को हम रखेंगे 200 वोल्ट डीसी में, ठीक है दोस्तों। ये मैंने रख दिया है। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसकी वोल्टेज चेक करके। ये आप देख सकते हैं इस प्रकार इसमें 100 से ऊपर वोल्टेज आ रही है, ठीक है। थोड़ा अप डाउन अप डाउन हो रहा है, इसको भी हम सही करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से इसमें दिक्कत है। आज आपने ये वीडियो पूरी देख ली तो यकीन मानिए इस प्रकार की दिक्कत आपके पास कभी भी नहीं आएगी फ्यूचर में, ठीक है। क्योंकि मैं इसमें एक ऐसा protection लगाने वाला हूं जिससे आपका bulb चार से पाँच महीना आराम से चल जाएगा, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं इसमें हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले इसकी जो वोल्टेज है वो तो सही आ रही है, हमें क्या करना होगा, ये जो एमसीपीसीबी है इसको हम सबसे पहले निकालते हैं बाहर। मैंने जो इसकी एमसीपीसीबी है ये निकाल दी है बाहर, ठीक है। अब इसको हम रखते हैं साइड में। अब हमें क्या करना होगा, बी ट्वेंटी टू कैप है इसको भी यहाँ से निकालते हैं बाहर, क्योंकि हमें ये ड्राइवर को निकालना होगा बाहर, ठीक है। निकालने के बाद ड्राइवर में ही हम एक कंपोनेंट को ऐड करेंगे जिससे हमारा जो led bulb है उसकी लाइफ काफ़ी अच्छी होने वाली है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं इसको निकाल लेता हूँ। ये आप देख सकते हैं मैंने बी ट्वेंटी टू कैप को निकाल दिया है बाहर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसके दोनों पॉइंट को डिसोल्डरिंग करेंगे और अपना जो ड्राइवर है उसको निकाल लेंगे बाहर। और दोबारा सोल्डरिंग करिए जैसे मैंने करी थी, ठीक है। तो अभी आराम से निकल जाएगा बाहर। ये देखिए हमारा जो बी ट्वेंटी टू कैप है वो निकल चुका है बाहर, क्योंकि हमें बाद में इसको इसमें फिट भी करना।
ये आप देख सकते हैं हमारा बी ट्वेंटी टू कैप भी एकदम साफ हो चुका है। इसको हम रखते हैं साइड में। करना है ये टिक्की को निकालना पड़ेगा बाहर। उसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, इस प्रकार का एक स्क्रू ड्राइवर लेंगे और इसको आराम से यहाँ पर किसी किसी साइड में भी ड्राइवर के अंदर इस प्रकार से फंसाएंगे इसको, ठीक है। उसके बाद किसी और चीज़ की मदद से इस प्रकार से इसको, ये देखिए इस प्रकार से इसको मारेंगे तो हमारा ये बी ट्वेंटी टू का भी निकल चुका है बाहर, ठीक है। उसके बाद अब हम ये ड्राइवर को आराम से निकाल सकते हैं बाहर। देखिए इस प्रकार का ड्राइवर लगा होता है हमारी एलईडी bulb में, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हमें इसमें चेंजिंग क्या करना है, देखिए इसके सारे कंपोनेंट ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। अब हमें चेंजिंग करना है, सिर्फ एक चीज़ हम इसमें लगाएंगे, ये एक कैपेसिटर, ठीक है। ये कैपेसिटर की वैल्यू आप देख सकते हैं एक सौ पचपन जे साढ़े चार सौ वोल्ट है, ठीक है। आप इसकी जगह एक सौ पाँच जे साढ़े चार सौ वोल्ट भी लगा सकते हैं। इन दोनों के अलावा आप इसमें और कोई मत लगाइएगा, ठीक है। तो इसको हम किस प्रकार से लगाएंगे, इसको हम देखिए, ये जो हमारा ड्राइवर है, इस एक एसी इनपुट में तो हमारा ये फ्यूजेबल रजिस्टर लगा हुआ है, दूसरा वाला पॉइंट है उसी में हम इसको लगाने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए एक बार मैं आपको दिखाता हूँ कि किस प्रकार से हम इसको लगाएंगे। वीडियो में आप लोग बने रहे क्योंकि अभी इसमें बहुत कुछ आपको बताना और सीखना बाकी है, ठीक है। ये मत समझिएगा कि वीडियो ख़त्म हो चुकी है। अब मैंने आपको ये कंपोनेंट बता दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि ये वीडियो ख़त्म हो चुकी है। तो दोस्तों जो सबसे बड़ी दिक्कत होती है वो अब ये दिक्कत है कि हम इस कैपेसिटर को किस प्रकार से इस सर्किट में लगाए ताकि जो हमारा एलईडी bulb का जो हाउसिंग है उसके अंदर भी फिट आ जाए, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, देखिए इसको हम इस प्रकार से यहीं पर रखेंगे। देखिए इसको हमें इस प्रकार से यहीं पर रखना पड़ेगा क्योंकि और कोई ऑप्शन हमारे पास है नहीं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक लेग को हम यहाँ पर सोल्डरिंग कर देंगे। देखिए चलो पहले मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ ताकि मुझे बताने में थोड़ा सा आसानी हो, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं मैंने जो इसकी एक लेग है दोस्तों, ठीक है, वो यहाँ पर मैंने सोल्ड कर दिया। देखिए ये वाले एसी में एक में तो हमारा फ्यूजेबल रजिस्टर लगा हुआ है और दूसरे वाले में मैंने इसको सोल्ड कर दिया है। अब हमें इसको कैसे लगाना है, हम इसको लगाएंगे दोस्तों सीरीज में, ठीक है। यानी कि एसी का एक पॉइंट हम ये वाले में देंगे, फ्यूजेबल रजिस्टर में देंगे और दूसरा वाला देंगे इसमें, ठीक है। तो अब हमें इस प्रकार से इसको थोड़ा सा सेट करना होगा। देखिए आप कर सकते हैं दोस्तों अपने हिसाब से इसको थोड़ा एडजस्ट करके आप लोग इस प्रकार से इसको कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये देखिए ये हमारा हो गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जब सोल्डरिंग करेंगे थोड़ा सा सही सोल्डरिंग करिए ताकि ये डिसोल्डरिंग ना हो। एक बार हम देखते हैं जो हमारी हाउसिंग है उसमें ये फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर नहीं होगा तो फिर दिक्कत हो जाएगी।
तो चलिए।
अभी थोड़ी सी ये दिक्कत कर रहा है, ठीक है। तो हम थोड़ा सा इसको और पीछे करेंगे इधर, ठीक है, हल्का सा और पीछे करते हैं, आप देखते हैं डाल के। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अभी थोड़ा सा फिट हो चुका है। देखिए बाहर निकला नहीं निकला, निकला है। देखिए यहाँ पर ये शॉर्ट हो गया है, ठीक है। तो शॉर्ट यहाँ पर नहीं होना चाहिए, अगर ये शॉर्ट होता है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो इसको हम दोबारा बाहर निकालेंगे, ये देखिए। तो अब हम क्या कर सकते हैं इसमें, ताकि ये हमारे कंपोनेंट में शॉर्ट ना हो। तो, तो इसके एक जो वायर है इसको हम काट के यहाँ पर हमें एक ये ऐसा वायर सोल्ड करना होगा, ठीक है। तो
तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने एक ब्लैक कलर का वायर सोल्डिंग कर दी है। पीएफ लगाने की वजह से जो दिक्कत आ रही थी हमारे हाउसिंग में फिट ना हो रहा था ये, तो अब शायद वो दिक्कत ख़त्म हो जाएगी। आप देख सकते हैं, मैं एक बार इसको लगा के दिखा देता हूँ। हाँ, देखते हैं कि ये फिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है।
तो ये देखिए ये हमारा फिट हो चुका है, ठीक है। अब ये शॉर्टिंग की दिक्कत नहीं होगी, जैसे पहले ये हमारा शॉर्ट हो रहा था, अब ये शॉर्टिंग नहीं होगी इसमें, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इसको फिट कर सकते हैं। मैं एक बार दोबारा आपको निकाल के दिखा देता हूँ। देखिए ये जो हमने पी एफ कैपेसिटर है इसको हमने सीरीज में लगाना है, ठीक है। ध्यान रखिए ये कोई भी कंपोनेंट पे इसकी वायर जो है वो टकराए नहीं, ठीक है। तो आराम से हो जाएगा, ठीक है। बहुत सारे लोग, अगर आप मैकेनिक है या फिर आप रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं तो आपको पता होगा बहुत सारे जो मैकेनिक होता है दोस्तों इसी प्रकार से इसको रिपेयर करते हैं, ठीक है। इससे बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका, ठीक है। और काफ़ी अच्छी हमारी एम सी पी सी भी चल जाती है, एल ई डी bulb हमारा चल जाता है, ठीक है। तो मैं ये मैंने फिक्स कर दिया है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा एक बार, बाकी कुछ इसमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कौन सी कंडीशन में, जब आपकी कंडीशन ये है कि आपका एलईडी bulb की जो एम सी पी सी बी है बार बार ख़राब हो रही है, तो उस कंडीशन में हम इसको लगाएंगे पी एफ कैपेसिटर, ठीक है। तो चलिए वीडियो में बने रहिए, पूरी जानकारी मैं आपको दूंगा और पूरा इसको असेंबल करके और आपको एकदम बढ़िया सा रिजल्ट ला के दिखाऊंगा, ठीक है। मैं इसी प्रकार से रिपेयर करता हूँ, यकीन मानिए बहुत अच्छा ये काम करता है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार कट काट लेते हैं। अब जो हमारा बी ट्वेंटी टू कैप है उसको एक बार हम लगा के देखते हैं, ठीक है। देख सकते हैं ये हमारा इसमें फिट हो चुका है। देखिए ये वाला वायर भी बाहर निकल चुका है और इधर वाला वायर भी बाहर निकल चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हल्का सा सोल्डरिंग पेस्ट लगाएंगे। सोल्डरिंग पेस्ट लगाने से जो हमारी सोल्डरिंग होती है दोस्तों बहुत ही अच्छी तरीके से हो जाती है। इसी ये देख सकते हैं हमारी बी ट्वेंटी टू कैप भी फिक्स हो चुकी है और यहाँ पर हमारी सोल्डिंग भी हो चुकी है, ठीक है। आप देखिए, अब दोस्तों हम इसमें एम सी पी सी बी लगाएंगे, तो मैं इसमें ये वाली एम सी पी सी बी का यूज़ करने वाला हूँ। और दोस्तों इसमें हम लगाएंगे हीटसिंक कंपाउंड। हीटसिंक कंपाउंड का काम दोस्तों हमारे जो एम सी पी सी बी है उसको ठंडा रखने का काम होता है, ठीक है। हीटसिंक कंपाउंड ज़रूरी है लगाना। हमारी एम सी पी सी बी जलती है तो ये बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है, ठीक है। ये जो पेस्ट हम लगाते हैं हीटसिंक कंपाउंड, ठीक है, ये क्या करता है, इसको जो इसकी हीट है उसको थोड़ा सा कम करता है, ठीक है। तो इसको आप अगर लगाते हैं एम सी पी सी बी में तो उसकी लाइफ थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब दोस्तों मैं इसमें लगा देता हूँ स्क्रू, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, स्क्रू भी मैंने टाइट कर दिए है। एम सी पी सी बी में हल्का हल्का दोनों पॉइंट में सोल्डरिंग पेस्ट लगाएंगे और हल्का हल्का हम इसमें क्या करेंगे, सोल्डरिंग कर देंगे। एम सी पी सी बी में यहाँ पर प्लस लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा है माइनस, ठीक है। जो ब्लैक वाला वायर होता है दोस्तों वो होता है माइनस का, तो हम उसको लगा देते हैं माइनस वाले में इस प्रकार, और प्लस वाले को प्लस वाले में। देखिए दोस्तों हमारी सोल्डरिंग बहुत ही अच्छी तरीके से हो चुकी है, ठीक है। अब आप ये मत समझिए कि मैंने अगर इसको रिपेयर कर दिया है तो क्या ये चलेगा कि नहीं चलेगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। अभी मैं इसमें आपके सामने डेट लिखता हूँ, आज है सोलह तारीख, ठीक है, महीना दो, दो हज़ार तेईस, ठीक है दोस्तों। एक दो दिन में मैं इस वीडियो को भी पोस्ट कर दूंगा, ठीक है। तो सोलह तारीख को मैंने ये जो एलईडी bulb है उसको रिपेयर कर रखा है, ये वाली ट्रिक से। सोलह तारीख को मैंने ये एलईडी bulb repair कर रखा है। केवल एक कंपोनेंट मैंने इसमें ऐड करा और उसकी लाइफ काफ़ी अच्छी होने वाली है। ये bulb जो है दोस्तों, ये जो एलईडी bulb है ये मेरे पड़ोसी का ही है। तो जब भी ये ख़राब होगा तब मैं आपके लिए दोबारा वीडियो बनाऊंगा कि ये कितने दिनों तक इसमें चला। एकदम बिल्कुल प्रैक्टिकली होने वाला है, आपको विथ प्रूफ के साथ मैं इसको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो उसमें मैंने डेट डाल दी है, ठीक है। अब क्या करूँगा मैं इसमें, चलिए साइन भी कर देता हूँ मैं, Technical soban, ठीक है, टी एस कर देता हूँ ताकि आपको पता चले कि इसमें मैंने साइन भी कर रखे हैं, ठीक है, टी एस कर देता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब हम फाइनल इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं, ठीक है। जो हमने कंपोनेंट लगाया क्या वाकई में वो सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। क्या आपको इस प्रकार से कंपोनेंट लगा के एलईडी bulb को रिपेयर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। ये कंपोनेंट है आपको मार्केट में आसानी से तीन रुपये में मिल जाएगा। मात्र तीन रुपये खर्च करने के बाद आप इसमें पाँच से छः महीने की गारंटी आराम से दे सकते हो, ठीक है। मैं आपको इसको चेक करा के दिखाता हूँ एक बार।
तो ये आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से ये ग्लो कर रहा है, ठीक है। तो चलिए एक बार मैं आपको इसकी वोल्टेज भी चेक करके दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, आई होप आपको मल्टीमीटर दिख रहा होगा। ये मैंने 200 वोल्ट डीसी में रखा हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसकी कोशिश करता हूँ इसकी वोल्टेज आपको दिखाने की। ये आप देखिए अभी हमें 80 वोल्टेज मिल रही है, ठीक है। पहले इसमें कितनी मिल रही थी, 105, 110, 90, इस इस प्रकार से फ्लक्चुएट कर रहा था, ठीक है। लेकिन अब इसमें एकदम स्टैंड वोल्टेज मिल रही है, ठीक है, ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो 80 वोल्टेज मिल रही है जो हमारा इस एमसीपीसीबी के हिसाब से एकदम से ओके है, ठीक है। तो चलिए मैंने ये रिपेयर कर दिया है। उसकी ब्राइटनेस की बात करें वो भी काफ़ी अच्छी है, कोई इसमें दिक्कत होने वाली हमें नहीं है दोस्तों कि अगर कोई कंपोनेंट आपने इस प्रकार से इसमें लगाया तो इसकी जो ब्राइटनेस है वो कम हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आया होगा और आप भी इस प्रकार से अपना एलईडी bulb repair करेंगे। तो चलिए आज की जो वीडियो है आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक कर दीजिएगा। क्योंकि रिगार्डिंग अगर कोई सवाल हो आपका तो ज़रूर कमेंट सेक्शन पे कमेंट करिएगा, मैं कोशिश करूंगा आपके हर सवालों का जवाब देने की। तो चलिए दोस्तों इसमें मैंने डेट डाल दिया, अब देखते हैं कितने दिनों में हमें ये रिप्लेसमेंट इसकी आती है, ठीक है। अगर जब भी ये रिप्लेसमेंट आता है तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा एक बार, ठीक है, विथ प्रूफ के साथ कि कितना दिन हमारा चला है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।